तो हमने एक प्रस्ताव आज चर्चा किया है, बड़े अच्छे महौल में किसान संगटनों ने, नेताओं ने, मान्य कृष्वी मंत्री जी ने और पंजाब सरकार ने बहुत ही एक इनोवेटिव, आउट ओफ दो बॉक्स आइडिया पिछ चर्चा किये हैं कि सरकार की प्रमोटेट जो कोपरेटिव सोसाइटीज है, चाहे वो NCCFO, National Consumer Cooperative Federation, NAFET, ऐसी संस्थाओं द्वारा, जो किसान, अपना क्रॉप डाइवर्सिपाई करके, या तो तूर दाल बनाए, उड़त दाल बनाए, मसूर की दाल बनाए, या बक्का बनाए, उनको पाँच साल के लिए एक कॉंट्रैक्ट करके, NCCF और NAFET, गैरंटी करेगा, कि अगले पाँच साल तक, जो भी क्रॉप डाइवर्सिपाई करके, ये चार प्रॉडक्स बनाएगा, चार उत्पादन खेती के करेगा, उसको ये संस्थाए, MSP पर खरीदेगी, कोई क्वांटिटी की लिमिट नहीं होगी, एक पोर्टल बनाया जाएगा, वैसे डेटा तो अलड़ी है कौन किसान, कितने जमीन पर क्या खेती कर रहा है, उससे स्वभाविक तोर से पता लग सकता है कौन डाइवर्सिफिकेशन करता है, और पाच साल की का करार कौन्ट्राइक किया जाएगा, नाफ्रेड और NCCF द्वारा, जिससे जो भी किसान ये डाइवर्सिफाई करें, उससे पंजाब की खेती भी बचेगी, पंजाब का वाटर टेबल भी ठीक होगा, पंजाब की बंजर जमीन, जमीन बंजर होने से बचेगी, अल्रेडी काफी स्ट्रेस में है पंजाब की जमीन, किसानों की आंदरी भी बढ़ेगी, और उनको सुनिश्चित होगा, कि जो भी उत्पादन है, वो MSP पर NAPVED और NCCF खरीदेगी, और भारतिय किसान, मजदूर यूनियन, और अन्य कुछ किसान संग्यतनाओं के प्रतिनिदियों के साथ, बहुत ही अच्छे वातावरण में, एक सकारात्मक चर्चा, नए विचारों के साथ, नए सोच के साथ, कैसे भारत के किसानों के हित में, जो मानने प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी जी ने दस वर्ष में अलग-अलग काम किये, उसको और आगे बढ़ाने के हिसाब से लंबी चर्चा हुई है,